अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
Hi Munch family, what's up? आज से Paryushan special dishes start हो रही है। तो आज मैं बना रही हूँ मूंग दाल का pizza. आप सोचो ना मूंग दाल का pizza कैसे, अरे don't worry, बहुत इजी है। वेजेस भी नहीं है, चीज भी नहीं है, तो भी हमारे लिए बहुत टेस्टी बनने वाला है। और ये बहुत हेल्दी भी है। Moong dal is very healthy क्योंकि उसमें प्रोटीन्स भरपूर मिलता है और आपको जितना खाना है आप खा सकते हो। और ये बच्चे से लेके बूढ़े लोग तक सब लोग को ये अच्छा लगने वाला। सो, ये विनिंग डिश है। सो let's get started और कैसे बनाते सीख लेते हैं। ये हमने मूंग दाल ली थी जो हमने भिगो दी है और येलो कलर की है ये दाल। ये हमने भिगो दी थी for two and half hours. आप मिनिमम दो घंटा कर सकते हो, फिर ज़्यादा आपको कितना भी करना है ना आप यूज़ कर सकते हो। अब हमें ये दाल को ना इसमें डाल देना है, पानी ना आए वैसी कोशिश करना। और मैं इसमें वन एंड हाफ स्पून पानी डाल रही हूँ, सो थोड़ा पीसने में इजी पड़े। अब ये तो हमने कर लिया। ये हमने कितना लिया है, हाफ वाट की दाल ही ली है। आप ज़्यादा बना रहे हो तो वन एंड हाफ वाट की लेना, जिससे फोर पीपल को सर्व हो सकेगा, ठीक है। तो अब मैं इसे पीसते आती हूँ। ये हमने पीस लिया है, आप देख सकते हो हमने कैसा पीसा है। इसे अचकचा पीसा, इतना ज़्यादा पीस नहीं दिया है। अब हम इसमें ये मिक्सचर पुट करेंगे। हाँ, अगर आप लोग आ, मतलब पानी नहीं डालना चाहते ना, स्टार्टिंग में आपको नहीं समझ में आ रहा कितना पानी डालें, तो मत डालें, पहले इसे पीस दीजिए, फिर आपको अकॉर्डिंगली आप पानी डाल देना, ठीक है। अब मैं इसे इधर निकाल रही हूँ। ये देखिए, ये मैंने हाफ वाटकी का इतना बैटर बनेगा, इसे हम दो बना सकते हैं। अब हम Salt ऐड करेंगे, Salt एज पर टेस्ट। फिर हम ऐड करेंगे Chilly Flakes, क्योंकि इसमें कुछ तो स्पाइसेस होना चाहिए। ये Chilly Flakes अगर आपके पास नहीं है तो आप जो लाल मिर्ची रहती है ना उसे कूट सकते हो, तो ऐसा बन जाएगा। फिर हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी हल्दी, पिंच ऑफ हल्दी, मिर्ची एज पर टेस्ट क्योंकि Chilly Flakes डाला है हमने, और हींग डालना है पिंच, ठीक है। ये डालने के बाद हम इसे मिक्स करेंगे।
जब ये एक बार अच्छे से मिक्स हो जाएगा, आपको लग रहा है कि ये पूरा मिक्स हो गया है, उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे अजमा। अजमा ऑप्शनल है, आपको डालना है तो डालिए, नहीं तो मत डालिए। और इतना सा सोडा, ये खाने का सोडा है ये। हम इसे मिक्स कर देंगे। जब ये एकदम मिक्स हो जाएगा, आपको इसे सिर्फ पाँच मिनट छोड़ना है और फिर इसे बनाना स्टार्ट करना है। मैं बताऊंगी कैसे बनाना है। मैंने एक पैन लिया है, पैन में मैंने थोड़ा सा ऑयल या घी, आपको जो डालना है वो आप इसे ग्रीस कर सकते हो, जस्ट that कि हमारा ये जो मूंग का पिज़्ज़ा बना रहे हैं हम, वो चिपक ना जाए इसलिए, ठीक है। जब ये एक बार हो जाएगा गरम, फिर हम इस पर ऐड करेंगे हमारा बैटर। अब हम इस पे बैटर डाल रहे हैं धीरे धीरे करके और हम इसे फैला देंगे, ज़्यादा वो नहीं करना है इसे। अब ये एक बार फैलाने के बाद इसे हम कुक होने देंगे for minimum three to five minutes, जो नीचे का क्रंचीनेस आ जाए। अब हम इसे फ्लिप करेंगे। अब जब ये फ्लिप हो गया है, हम नीचे थोड़ा सा घी ऐड कर रहे हैं सो that वो क्रिस्पी बने और क्रंची बने। और जब वो नीचे का कुक हो, उसके ऊपर ऊपर के साइड पे हम ऐड करेंगे ये मिर्ची का चटनी हमने बनाया है वो, तो वो ऐड करने के बाद हम इसे से फैला देंगे। ये चटनी कैसे बनाना है ना, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में बता दूंगी, तो आपको वो करना रहेगा। और अब हम इसमें ऐड करेंगे ये white sauce. White sauce है पर चीज़ नहीं ऐड किया हमने, ये कैसे बनाया है वो आपको वापस लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आपको इसे अच्छे से सिर्फ फैलाना है और ये सॉस को थोड़ा सा ढीला बनाना सो that ये फ्लोइंग कंसिस्टेंसी में हो जाए, ठीक है। अब ये सॉस बन गया है हमारा। अब हम इसे कुक होने देंगे for two to three minutes. नीचे जाएगा तो कोई टेंशन नहीं है, ये नीचे जाएगा तो थोड़ा सा क्रंचीनेस लेके आएगा। ओके, तो अभी हमारे ये बन चुका है, क्योंकि तीन से चार मिनट हो चुके हैं इसे कुक होते हुए, और इसमें मिल्क का एक लेयरिंग, जो हमारा सॉस का लेयरिंग है वो आ चुका है। तो अब हम इसे उठाएंगे और इधर डाल देंगे। डालने के टाइम पे मैं आपको दिखाना चाहती हूँ कुछ कि देखिए कितना क्रंचीनेस आ गया है, ब्राउनिश टेक्सचर आ गया है। ये टेक्सचर कब आता है पता है? जब आप लोग ना इसे ज़्यादा कुक अच्छे से होने दोगे तब। ये पिज़्ज़ा जितना तो क्रंची नहीं बनेगा, बट ट्रस्ट मी ज़्यादा क्रंची और ज़्यादा टेस्टी रहेगा।
सो, अब मैं इसे टेस्ट करके बताऊंगी कि कैसा बना। हम्म, अमेजिंग, बहुत मस्त है। सिर्फ एक टिप है कि ना जितना पतला मैंने बनाया ना आप उतना ही पतला बनाना, तो क्रिस्पी भी रहेगा और टेस्टी भी रहेगा। पतला नहीं बनाओगे ना तो ज़्यादा दाल आएगा ना तो बच्चों को थोड़ा सा पसंद ना आवे, पर बाकी ये बहुत टेस्टी है, पतला बनाना है, ठीक है। बाय।